आज की वीडियो एक छोटा सा पॉइंट होने वाला है जिसमें हम अभी तक जितने भी रेडियोग्राफिक कैसेट के रिगार्डिंग नोट्स समझाएं उसी की एक रिवीजन थ्योरी है। वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि जो सबसे पहले हमने वीडियो बनाए थे वह थी आपकी structure, जो कैसेट के structure थे इसके साथ साथ जो construction थे उसके रिगार्डिंग था, जिसमें हमने एक बेस्ट एग्जांपल एक बुक का दिया था। जैसे कि जो कैसेट का फ्रंट पार्ट और इसके साथ साथ बैक पार्ट होता है ये हिंज द्वारा अटैच होता है। देन कैसेट का front part low atomic number का होना चाहिए, जैसे आपका कार्बन हो गया, फाइबर हो गया। इसमें एक आई एस स्क्रीन होती है फ्रंट वाली जो टू एम एम की होती है। कैसेट का बैक पार्ट हमेशा लीड का बना होता है जिसका एटॉमिक नंबर आपका 82 होता है और बैक इंटेंसिफाई स्क्रीन आपकी सिक्स एम एम की होती है। फिल्म और स्क्रीन के बीच में गुड कॉन्टैक्ट बनाए रखने के लिए एक प्रेशर पैड का यूज करा जाता है। इसके बाद इमेज के थ्रू समझाते हैं। देन कैसेट के function क्या क्या होते हैं, जैसे जो इसके कार्य होते हैं, जैसे कि इंटेंसिफाई स्क्रीन को होल्ड करता है, आ, किसी भी इंटेंसिफाई स्क्रीन को डैमेज होने से प्रोटेक्ट करता है, एक्सरे फिल्म को होल्ड करता है, कोई भी लाइट जो एंटरिंग करती है उसे एक्सक्लूड करता है, डस्ट एंड डर्ट को जो इंटेंसिफाई स्क्रीन से उसे सेफ रखता है। देन उसके बाद types ऑफ cassette थे, कितने types के आपके कैसेट होते हैं, यहाँ पे आपके सिक्स हैं, दो एडवांस भी बताए थे, जैसे कि सिंगल स्क्रीन कैसेट हो गया, डबल स्क्रीन कैसेट हो गया, कर्व्ड कैसेट हो गया, ग्रेडेड कैसेट हो गया, मल्टी सेक्शन कैसेट हो गया, एंजियोग्राफी कैसेट हो गया। इसे एक एक करके सेपरेट समझाए थे, जैसे सिंगल स्क्रीन कैसेट के regarding, then double screen cassette, इसके बाद कर्व्ड कैसेट, इसके बाद graded cassette, multi section cassette, angiography cassette. इसके बाद जो एक वीडियो बनी थी कैसेट फिल्म होल्डर के रिगार्डिंग बनी थी। इसके बाद features of an ideal cassette के रिगार्डिंग समझाए थे कि इसके फीचर्स क्या क्या होते हैं। इसके बाद रेडियोग्राफिक कैसेट के साइज, ये जो पॉइंट है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये आपका जितने भी डायग्नोस्टिक हॉस्पिटल या किसी भी एक्सरे क्लिनिक में जितने भी आपके रेडियोग्राफिक कैसेट के साइज यूज होते हैं वो सब इसी में से होते हैं, जिसके लिए सेंटीमीटर और इसके साथ साथ हमने इंच में एक सेपरेट कॉलम में लिख दिया था। यहाँ पे सेंटीमीटर में कन्वर्ट है और ये इंच में नियर अबाउट कन्वर्ट है। जैसे कि अगर ये तेरह है तो यहाँ पे 5.94 होगा, तो हमने near by six by eight, eight by ten, ten by twelve, eight by sixteen, twelve by sixteen, जितने भी आपके रेडियोग्राफिक में यूज होते हैं फोर्टी नाइन फिफ्टीन टाइप के, वो सारे के सारे कैसेट साइजेज यहाँ पे लिखे हुए हैं। इसके बाद कैसेट का फ्रंट पार्ट बताए थे कि फ्रंट पार्ट कैसा होना चाहिए, किसका बना होता है। उसके बाद जो कैसेट स्क्रीन एंड फिल्म के बीच में जो कंटेंट है, जैसे कि जो इसके बीच में संबंध है उसके रिगार्डिंग समझाए थे। देन कैसेट के बैक पार्ट के बारे में समझाए थे। उसके बाद कैसेट फिटिंग समझाए थे कि उसकी फिटिंग किस किस चीज़ से बनी होती है, कैसे होती है।
कैसेट क्रॉस सेक्शन समझाए थे, then loading and unloading cassette के रिगार्डिंग समझाए थे कि किसी भी radiographic cassette को लोड कैसे करा जाता है और उसके साथ साथ किसी भी radiographic cassette को अनलोड कैसे करा जाता है, वीडियो बनी थी। Care of cassette समझाए थे कि radiographic cassette की care कैसे करी जाती है। इसके साथ साथ maintenance of cassette समझाए थे, radiographic cassette के maintenance कैसे करे जाते हैं। Radiographic cassette के रिगार्डिंग जितने भी आपके पॉइंट होते हैं, जितने भी आपके सिलेबस में होते हैं, किसी भी पैरामेडिकल थ्योरी में, किसी भी सिलेबस में, ऑलमोस्ट इसमें 80 टू 90 परसेंट कवर कर दिया गया है। 10 से 15 परसेंट और बचा होगा, जिसके आने वाले टाइम में एक एडवांस वीडियो आएगी जो आपके आधे घंटे से एक घंटे के बीच में होगी, जिसमें सारे टॉपिक को एक एक करके उसमें जो भी पॉइंट इसमें एक्स्ट्रा होंगे उसे ऐड करके उसमें एक्सप्लेन कर देंगे, जिससे आप इन सब नोट्स को एक प्रॉपर तरीके से, मेंटेन तरीके से आप आ, किसी भी नोटबुक में ऐड कर लीजिए या इसे रिवीजन कर लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं एक नए वीडियो में। I hope आज की जो वीडियो थी ये रिवीजन क्लास थी, हमने एक रिकॉल करवाया कि आपको कौन कौन से पॉइंट इसमें रिवीजन हो गए। इसके नोट्स ज़रूर बना लेना, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि सबके जितने भी टॉपिक है radiographic cassette के वो इस वीडियो में कवर हो गया। मिलते हैं एक नए वीडियो में। जय हिंद।